आज की इस वीडियो में बात करेंगे शिमला मिर्च यानि कैपसिकम के बारे में शिमला मिर्च को ग्रो करने से रिलेटेड कुछ 8 से 10 पॉइंट्स आपके साथ शेर करूंगी जैसे शिमला मिर्च के बीज को लगाने का सही तरीका क्या है पॉधे तयार करते वक्त आपको किनकिन बातों का ध्यान रखना चाहिए पॉधे ट्रांस्प्लांट करने के बाद आपको पॉधे की कैर कैसे करनी है शिमला मिर्च में लगने वाली बीमारिया कौन-कौन सी होती है कैसे आप उनको कंट्रोल कर सकते हैं शिमला मिर्च में फूल आते वक्त आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है साथी फ्लावरिंग की संख्या को बढ़ाने के लिए उसमें आपको कौन-कौन से खाद वगेरा देने चाहिए जब शिमला मिर्च में फल लगना स्टार्ट हो जाएं तब आपको किन-किन खात का इस्तमाल करना चाहिए जिससे फ्रूटिंग जादा हो सके और फल का जो साइज है वो बड़ा मिल सके साथी साथ गमले या ग्रो बैग की साइज आपको रखनी है लगाने का सही समय क्या होता है इन सभी के बारे में पूरी डीटेल जानकारी होगी जिसको ध्यान में रखकर अगर आप अपने घर पे शिमला मिर्च ग्रो करेंगे या फिर अगर आपने शिमला मिर्च का पौधा लगाया हुआ है तो उससे आप धेर सारी मात्रा में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग ले पाएंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे गार्डेन में लगे वे जितने भी शिमला मिर्च के प्लांट है सब ही प्लांट में बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग भी है और फलो का साइज भी आप देख सकते हैं एक एक शिमला मिर्च की साइज आप देखो कितनी बड़ी बड़ी शिमला मिर्च जो है वो लगी वी है एक साथ इतने सारे फल लगे होने के बावजूद भी फलों का साइज जो है वो बिलकुल बजार में मिलने वाले जो शिमला मिर्च होते हैं उन्ही के साइज का है इधर भी आप देखो, इस फल का भी साइज आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दो वरायटी की शिमला मिर्च लगाई वी है तो इस वाली वरायटी का आप फ्रूट शेप जो है वो देख सकते हैं थोड़ा अलग है और एक साथ देखो आप कितने सारे फल लगे है इस वाले शिमला मिर्च में आप देख सकते हैं एक साथ पाँच पाँच शिमला मिर्च लगे वे हैं और पाँचों ही जो हैं अब हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हैं यह वाला प्लांट आप देख सकते हैं इसमें एक साथ जो है कितने सारे शिमला मिर्श लगे वे हैं अभी तीन आपको फूरूट बड़े बड़े दिखाई दे रहे होंगे और मैं प्लांट की फ्लावरिंग आपको दिखाती हूँ इतनी अच्छी फ्रूटिंग होने के बाद भी अभी भी पूरा प्लांट जो है वो फूलों और कलियों से भरा हुआ है तो ऐसे ही जितने भी शिमला मिर्श के प्लांट मेरे गार्डेन में लगे हैं सभी में ऐसे ही फ्लावरिंग और फ्रूटिंग हो रही है और बहुत सारी मात्रा में जो मुझे शिमला मिर्श है वो टाइम टू टाइम हर्वेस्टिंग करने को मिल रही है तो दोस्तों जब भी आप शिमला मिर्श ग्रो करते हैं अगर आप उससे अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग लेना चाहते हैं तो उसमें सबसे important factor जैसा कि मैं हर वीडियो में आपको कहती हूँ कि बीज की quality होती है हमेशा आप शिमला मिर्श या किसी भी अन्य पौधे को ग्रो करने के लिए बीज की quality अच्छी लिया करें बीज अच्छी लेने से पौधे भी बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करते हैं और उनमें आगे जाके फ्लावरिंग और फ्रूटिंग भी जादा मात्रा में होती है अगर आपको शिमला मिर्श की अच्छी quality के बीज चाहिए तो उसकी link नीचे description में हैं आप चाहें तो वहाँ से बीज जाके खरीच सकते हैं दूसरा शिमला मिर्श ग्रो करते वे जो सबसे important factor होता है वो है शिमला मिर्श के पौधे स्वस्त तयार करना क्योंकि शिमला मिर्श की तरह ही एक ऐसी variety है यानि एक ऐसी सबजी है जिसके पौधे में बिमारियां बहुत जादा लगती है खास कर जब आप उसके पौधे तयार कर रहे होते हो उस time पे बिमारियों का attack बहुत जादा होता है और शुरुवात में ही अगर उसके पौधे खराब हो गए यानि उनमें बिमारियों का अटैक हो गया तो उसको आगे जाके कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो इसके लिए जब भी आप बीज से शिमला मिर्श का पौधा तयार करते हैं तो उसकी मिट्टी जो है आप एकदम हल्की बनाए इससे जो है पौधे की जड़ें अच्छे से ग्रो होती हैं और जितनी अच्छी तरीके से जड़ें ग्रो होंगी पौधा उतनी तेजी से और अच्छी तरीके से ग्रो करेगा और उतना ही स्वस्त पौधा आपका रहेगा अगर पौधा स्वस्त रहेगा तो उसमें बिमारियों का अटैक भी कम होगा तो हमेशा पौधे तयार करते वक्त जो आपको मिट्टी बनानी चाहिए वो 50% कोको पिट ले ले आप जो नारियल के छिलके का बुरादा होता है और 50% आप उसमें वर्मी कमपोस्ट या सडीवी गोबर की खाद ले लें साथे शिमला मिर्श में फंगस की भी प्रॉबलम बहुर जादा आती है इसलिए पौटिंग मिक्स तयार करते वक्त चाहे बीज लगाने के लिए पौटिंग मिक्स तयार करें या पौधे ट्रांस्फरांट करने के लिए सभी में आपको फंगिसाइड जो है वो जरूर मिलाना चाहिए जैसे यहाँ पे मैं ट्राइकोडर्मा का इस्तमाल कर रही हूँ जो कि एक और्गानिक फंगिसाइड है आपके पास जो भी फफंग नासक है आप उसका यहाँ पे इस्तमाल कर सकते हैं अब शिमला मिर्च के बीज को आपको थोड़ी थोड़ी दूरी पे इस प्रकार से लगा देना है हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि शिमला मिर्च के जो बीज होते हैं वो साइज में काफी पतले होते हैं तो इसको आपको बहुत जादा अंदर मिट्टी के गहराई के नहीं लगाना है बीज लगाने के बाद आपको मात्र एक चोथाई सेंटिमेटर या मैक्सिमम आधा सेंटिमेटर की मिट्टी उपर से कवर करनी चाहिए नहीं तो आपके जादा तर बीज जो है वो उग नहीं पाएंगे यानि मिट्टी से बाहर नहीं निकल पाएंगे जादा गहराई में रहने के कारण और अंदर ही सड़िया गल जाएंगे अब शिमला मिज के बीज को उगने में थोड़ा जादा समय लगता है जैसे कम से कम इसमें साथ से आट दिन का समय लग जाता है तो जब तक बीज उगना जाएं तब तक आपको मिट्टी में अच्छी तरीके से नमी बना के रखनी है अब शिमला मिज के बीज जब अंकुरित यानि जो पौधे हैं वो मिट्टी के बाहर निकल आएं तो आप उसको पूरी धूप वाली जगह में रखके ग्रो करें जैसे आप देखो इस वाले कंटेनर में मैंने धेश शारे सिमला मिज के बीज लगाए थे और जितने भी बीज मैंने लगाए थे सारे के सारे बीज बहुत ही अच्छी तरीके से अंकुरित हुए हैं तो जब आप देखो कि आपके पौधे कुछ इस साइस के हो गये हैं तब आप उनको जो है किसी बड़े कंटेनर में या गमले या ग्रो बैग या क्यारी या जमीन जहां पे भी आप लगाना चाहते हैं वहाँ उसको ट्रांस्प्लांट करके आप ग्रो कर सकते हैं जैसे पौधे में एक बार तीसरी या चौथी पती आ जाए तो वह बिलकुल ट्रांस्प्लांट करने के लायक होते हैं इस स्टेज पे आप उनको बहुत अच्छे से ट्रांस्प्लांट कर सकते हैं शिम्लामिच कट ग्रो करने के लिए अगर आप ग्मले या ग्रो बैग में लगा रहे हैं तो ग्मले या ग्रो बैग की एक प्लांट के लिए आपको साइज कम से कम 10 by 10 इंच की रखनी चाहिए या 12 by 12 – 16 के कंटेनर में भी आप इसको लगाके ग्रो कर सकते हैं और शिम्ला मिर्च ग्रो करते वक्त उसके लिए जो potting mix है वो हमेशा आप nutrition rich यानि पोशक तत्वों से भरी और well-drained बनाएं अब सबजीों या फूलों वाले पॉधे के लिए अच्छी और हलकी मिट्टी कैसे बनानी है उस पे already detailed video मेरे चैनल पे uploaded है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो link में description में नीचे डाल दूँगी आप चाहें तो वो वीडियो जाके चेक आउट कर सकते हैं और जब भी आप शिम्ला मिर्च के पॉधे transplant करते हैं तो अगर जैसे आप देखो इस तरह के container में आपने लगाया हुआ है मतलब जहां से आपको जड़े उखार के पॉधे transplant करना है तो हमेशा पॉधों को बहुत सावधानी से निकालें ताकि जड़े उसकी तूटे नहीं नहीं तो पॉधे उखारते वक्त जड़े जड़े ज़ादा तूटने से पॉधे जो हैं वो transplant शौक में चले जाते जिससे उनकी क्रोथ अच्छी नहीं हो पाती है अब शिमला मिर्च के पॉधे में बिमारियों की बात करें तो इसमें leaf curl की problem बहुत जादा आती है यानि पत्ते मूरने की समस्या मिर्ची के पॉधे से भी जादा leaf curl की problem शिमला मिर्च के पॉधे में देखने को मिलती है और leaf curl की जो problem है यानि पत्ते मूरने की समस्या वो plant के किसी भी stage पे आ सकती है लेकिन ये problem सबसे जादा जब आप पौधे तयार कर रहे होते हैं या फिर जब आप पौधे को transplant करते हैं उसके कुछ दिनों के अंदर ये समस्या बहुत जादा आती है तो शिमला मिर्च क्रो करते वक्त आपको ये routine बना लेना है कि हर week या हर 10 से 12 या 15 दिन में आपको नीम ओयल का spray ज़रूर करना है शिमला मिर्च के प्लांट में और plain नीम ओयल नहीं आप जैसे एक लीटर पानी में 5 से 10 अमेल नीम ओयल डाल रहे है तो उसमें एक से दो ड्रॉप कोई सा भी liquid soap solution जैसे hand wash या बरतन दोने वाला जो liquid soap होता है उसको डाल कर अच्छे से mix कर पत्तों के आगे साइड और पत्तों के पीछे साइड दोनों साइड अच्छी तरीके से आप spray करें इसका regular spray करने से जो thrips, mites, white fly यानी सफेद मखी जैसे जो कीड़े होते हैं उससे आपका प्लांट बचा रहेगा इन जैसे कीडों की वज़े से जो है leaf curl बहुत जादा आता है शिमला मिर्च जैसे पौधों में शिमला मिर्च के पौधों में अगर जड़ों के पास ज्यादा पानी रुकेगा तो उससे भी जो है वो leaf curl की problem बहुत जादा आती है इसके लिए आप इसकी मिट्टी हमेशा हल्की और well-drained बनाये करें जिससे जड़ों में पानी बिल्कुल भी रुके नहीं शिमला मिर्च के पौधे से अगर आप ज़ादा फल और फूल लेना चाहते हैं तो इसको फूल सनलाइट में रखके ग्रो करें जहां दिन में इसको कम से कम 5-6 घंटे की धूप मिल सके बाकी शिमला मिर्च जो है अगर आपके यहां धूप कम आती है तो भी शिमला मिर्च का प्लांट अच्छी तरीके से ग्रो होता है भले उसमें थोड़ी फूरूटिंग कम होगी धूप के मुकाबले लेकिन जैसे 2- एक बार जब टेंपरेचर 30-35 से जादा क्रॉस होने लगता है उसके बाद आपको इसको थोड़ा शेड़ेड एरिया में रखना चाहिए मतलब उस टाइम पे आप अगर आपने गमले या ग्रो बैग में लगाया हुआ है तो उसको आप सुबह वाली धूप वाली जगा पे शिफ्ट कर दे या फिर जैसे गाडन नॉर्मल गाडन में है तो उपर आप ग्रीन नेट वगेरा लगा सकते हैं अब शिमला में इसके प्लांट से जादा पैदावार पाने के लिए आपको उसको समय समय पे फटलाइज यानि उसको सही से खाद वगेरा देना भी बहुत ज स्टार्ट होने वाली होती है या हो रही होती है उस टाइम आपको एक बार सही से फटलाइज करना चाहिए साथी उसमें जब फल लगना स्टार्ट होते हैं उस टाइम भी आपको उसको सही से खाद देना बहुत जादा ज़रूरी होता है तो चलिए पहले देखते हैं कि और एक से दो मुठी आपको जो वर्मी कमपोस्ट है उसका इस्तमाल करना है साथी साथ एक से दो चुटकी आपको इसमें चूना कैल्शियम के लिए ज़रूर डालना है शिमला मिर्च में जो लीव करल की प्रोब्लेम आती है वो उसका एक कारण जो है वो कैल्शियम की कमी भी होती है इसलिए आपको जैसे महिने में एक बार या 15 से 20 दिन में एक बार शिमला मिर्च के पौधे में कैल्शियम फर्टलाइजर का आपको ज़रूर इस्तमाल करना चाहिए और साथी साथ जब प्लांट फ्लावरिंग स्टेज पे पहुँचता है उस टाइम आपको आधा से एक चम्मच जो सीविड एक्स्ट्राक फर्टलाइजर है उसको भी मिट्टी में जरूर मिलाना चाहिए इससे पौधे में फूलों और कलियों की जो संख्या है वो बढ़ेगी साथी जब शिमला मिर्च में फूल लगना स्टार्ट होते हैं तो पानी थोड़ा आपको सीमित मात्रा में देना चाहिए जैसे मिट्टी में नमी तो आपको बना के रखनी है लेकिन मिट्टी को बहुत ज़ादा कीचर जैसा गीला नहीं होने देना है नहीं तो उससे शिमला मिर्च में फूल जड़ने की समस्या बहुत ज़ादा आएगी मतलब फूल जो है वो आएंगे फल बनने से पहले ही यानि फल में कनवर्ट होने से पहले ही ज़ड़ जाएंगे अगर आप पानी उस टाइम बहुत ज़ादा देंगे तो और एक बार जब फल सेट होना स्टार्ट हो जाएं मतलब फल का साइज थोड़ा बड़ा होने लगे उसके बाद पानी आप सही से दें क्योंकि जो शिमला मिर्च का फल का साइज होता है वो काफी बड़ा होता है तो उसका साइज बढ़ सके उसके लिए उसको पानी की जादा आशकता पड़ती है तो नियमित रूप से उस टाइम आपको पानी देना चाहिए जब प्लांट में फल बनना स्टार्ट हो जाते हैं तब साथी साथ आप इसमें जो फलो और फूलों की संख्या को बढ़ाने के लिए टाइम टू टाइम फॉस्फोरस और पोटाश्यम रिच फर्टलाइजर का भी इस्तमाल करते रहें जैसे उसके लिए आप बोन मील का यूज कर सकते हैं बोन मील में फॉस्फोरस कैल्शम भी होता है फॉस्फोरस की अच्छी मात्रा होती है बहुत लोग ऐसा कॉमेंट करते हैं कि वो बोन मील इस्तमाल नहीं करते तो बोन मील का मैंने अल्रेडी एक सब्स्टिट्यूट बताया हुआ है जिसकी वीडियो मेरे चैनल पे अप्लोडेड है आप चैनल पे सर्च करोगे तो आपको बहुत आसानी से वो वीडियो मिल जाएगा बोन मील का सब्स्टिट्यूट वाला बाकी मैं एंड स्क्रिन पे भी डाल दूँगी वो वीडियो बाकी कैल्शियम, पोटाशियम इन सभी के बहुत सारे फ्री के स्रोथ हैं जिनका आप इस्तमाल कर सकते हैं उन सभी के बारे में भी डीटेल जानकारी मेरे चैनल पे अप्लोडेड है आप चाहें तो वो सारे वीडियो भी जाके देख सकते हैं और उन खाद वग्यरा को आप इसमें इस्तमाल कर सकते हैं बाकी शिमला मिर्च एक बार जब आप ट्रांस्प्लांट करते हो जैसे पौधे तयार करने में लगभग एक महिने का समय लगा उसके बार ट्रांस्प्लांट करने के लगभग 40-45 दिन में इससे हार्वेस्टिंग मिलना स्टार्ट हो जाती है शिमला मिर्च के प्लांट से अगर आप रेगिलर और जादा हार्वेस्टिंग लेना चाहते हैं तो इसके फल को जब फल का साइज कुछ ठीक ठाक बड़ा हो जाए इस साइज का तो आप इसको हार्वेस्ट कर लिया करें जादा दिन फलों को पौधे पे नहीं छोड़ें टाइम टू टाइम अगर आप हार्वेस्टिंग करते रहेंगे तो इसमें लगातार फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होते रहेगी तो दोस्तों आप भी इन बातों को ध्यान में रखे शिम्ला मिर्श का प्लावरिंग और अगर लगाया हुआ है तो इन केर टिप्स को ध्यान में रखे इससे आपके भी शिम्ला मिर्श के प्लावरिंग और फ्रूटिंग होगी शिमला मिर्च के प्लांट से रिलेटेड और भी वीडियो में आगे आपके साथ शेयर करूंगी बाकि आपकी भी अगर प्लांट से रिलेटेड कोई क्वेरीज है तो आप नीचे कॉमेंट सेक्षिन में पूछ सकते हैं और अगर ये वीडियो और ये जानकार ये अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक ज़रूर करें चैनल पे न्यूएं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें अंत में बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए